Hello dear friends, first of all very good morning to all of you. Once again welcome back to my YouTube channel Sudhir English classes. मेरे प्यारे साथियों और सभी प्यारे स्टूडेंट्स, इस वीडियो का पर्पस मेरा बनाने का क्या है वो मैं आगे अभी आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। बहुत सारे बच्चों की ये क्वेरी थी कि सर, जैसा कि मैंने पिछले वीडियोस में ब्रीफ में इस बारे में बात करी थी और अभी मैं यहाँ डिटेल में आपको ये बताने वाला हूँ कि मैं यहाँ इस वीडियोस में मेनली चार टॉपिक्स पर बात करने वाला हूँ। सर, Air-Force की Enrollment List आएगी या नहीं आएगी? सेकंड पॉइंट, सर Air-Force का रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा? थर्ड पॉइंट, Air-Force का नेक्स्ट नोटिफिकेशन कब आएगा? और fourth, sir Tour of duty इसी बार से लागू होगा या नेक्स्ट इनटेक से लागू होगा? प्यारे साथियों, हम सभी पॉइंट्स को वैलिडिटी के साथ एक एक करके क्लियर करेंगे, तो प्लीज़ आप इस वीडियोज़ को पूरा ध्यान से सुनें और आपको अच्छे से ये समझ में आएगा कि मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों, Enrollment List डिले क्यों हुई, उसका रीज़न क्या हुआ? Air-Force ने ऑफिशियल जो वेबसाइट है central airman selection board CASB पर लास्ट जो नोटिफिकेशन दिया वो ये था कि due to some unavoidable reasons we are not able to publish enrolment list and it may be delayed. Dear friends, unavoidable reasons का मतलब होता है बच्चों का जो कोर्ट में इश्यू हुआ, कुछ बच्चों को रीमेडिकल कोरोना पेंडेमिक के दौरान रीमेडिकल में अनफिट किया गया और वो बच्चे कोर्ट गए कि बाहर ही हम मेडिकली फिट हैं बट हमको अनफिट क्यों किया गया। ऐसे बच्चों की संख्या कितनी है? अप्रॉक्सीमेटली 150, 150 बच्चों के समथिंग है। जब कोर्ट केस में गया, केस जब कोर्ट में जाता है तो कोर्ट का जो वर्डिक्ट है वो स्टूडेंट्स के पक्ष में आता है और उन्होंने कहा कि बच्चों का दोबारा से रीमेडिकल किया जाए और अगेन Enrollment List को अपडेट किया जाए। जैसा कि आप जानते हैं, इस चीज़ को रीमेडिकल कराने में दोबारा से टाइम लगेगा और इसलिए Air-Force ने इनरोलमेंट को डिले किया। ये सबसे पहला पॉइंट है और जो वैलिड पॉइंट है। बाकी बहुत सारी र्यूमर्स हैं कि सर Enrollment List नहीं आएगी या कैंसिल होगी। प्यारे भाइयों, ऐसा ना कभी हुआ है और ना ही होने वाला है, बट डिले हुआ है, उसका रीज़न मैंने आपको बताया है। सर Tour of duty क्या है? प्यारे भाइयों, मैं आपको क्लियरली ये बता दूं कि Tour of duty का ब्रीफली मैं आपको बताना चाहता हूं। Tour of duty का मतलब है जो एवरेज लाइफ स्पैन है एक Air-Force पर्सोनेल या आर्मी पर्सोनेल की, उसको कम करना, जिससे कि हम बेहतर क्वालिटी फोर्सेस को दे पाएँ, बहुत ही बेहतर पर्सोनेल बन सकें।
तो इसलिए Tour of duty को रक्षा मंत्रालय और पीएमओ से भी ट्विटर पर यह बात कही गई कि बहुत जल्दी ही सेनाओं के साथ हमारा Tour of duty पर गंभीरता से विचार चल रहा है और जल्दी ही हम आगे इसको अप्लाई करने वाले हैं, इससे सेना की गुणवत्ता में बढ़ोतरी होगी। तो मैं क्लियरली आपको ये बता दूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि जो इनटेक 2021 की जो भर्ती हुई उसमें Tour of duty लागू होगा, इस बार बिल्कुल लागू नहीं होगा। सेकंड बात, सर क्या इस बार लागू होगा जिसका हम वेट कर रहे हैं रिजल्ट का? नोटिफिकेशन में Tour of duty के बारे में नहीं था, इसलिए इस बार भी लागू बिल्कुल नहीं होगा। Tour of duty प्यारे बच्चों नेक्स्ट इनटेक से लागू भी नहीं होगा, उसके बाद 2020 इनटेक सेकंड से ये अप्लाई हो सकता है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं चौथे पॉइंट्स के बारे में यहाँ बताना चाहता हूँ और वो क्या है। दोस्तों, Air-Force का नेक्स्ट नोटिफिकेशन कब आएगा, Air-Force की जगह कब आएंगे सर? तो जैसा कि आप सभी को पता है, पहले वाले बच्चों की ट्रेनिंग ख़त्म हो चुकी है और Air-Force को डिले करने का कोई मतलब नहीं है, बट एक ही उसका रीज़न है और वो रीज़न ये है कि अभी पिछले बच्चों की Enrollment List अपडेट नहीं हुई है, ना ही अभी इस बार के बच्चों का रिजल्ट आया है जो कि एक महीने में आ जाना चाहिए था, बट उसे अप्रॉक्सीमेटली 2 मंथ्स हो चुके हैं। तो प्यारे बच्चों, अभी नोटिफिकेशन अक्टूबर के सेकंड वीक और लास्ट वीक में बहुत पॉसिबिलिटीज़ हैं अक्टूबर के लास्ट वीक में आने के। और कुछ लोग ये कह रहे हैं र्यूमर्स में कि सर नेक्स्ट वैकेंसीज अब ऑनलाइन नहीं होंगी, एग्ज़ाम ऑफलाइन होगा और परसेंटेज के बेसिस पे होगा। तो मैं क्लियरली आपको बता दूं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। एग्ज़ाम भी अपने टाइमिंग पर होंगे, बट डिले का जो कारण हुआ वो कोरोना पेंडेमिक था। तो मैं आप सभी से, जो बच्चे बहुत परेशान हैं कि सर Enrollment List का क्या होगा, हम लोग ज्वाइनिंग जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे, और मैं एक बात और यहाँ क्लियर कर देना चाहता हूँ, बिल्कुल मैंने पहले भी रिपीट किया था कि कट ऑफ भी ज़्यादा जाने वाली नहीं है। इस बार भी जो बच्चे Air-Force के एग्ज़ाम के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, इस बार भी अप्रॉक्सीमेटली 6000 जगह हैं। और इससे पहले जो बच्चे Enrollment List का वेट कर रहे हैं वहाँ भी लगभग 6000 जगह हैं, 5800 से लेके 6200 तक जगह हैं। इसलिए एक्स ग्रुप में 3500 तक बिल्कुल आप सेफ हैं और वाई ग्रुप में 2600 से 2700 तक आप बिल्कुल सेफ हैं। तो परेशान मत होइएगा। और जिन बच्चों का इस बार 33 और 34 प्लस है वाई ग्रुप में, वो रिजल्ट में बिल्कुल क्लियर होंगे नॉन टेक्निकल में। और जिनका एक्स ग्रुप में अड़तीस और 40 प्लस है उनके भी चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। 38 टू 42 और 43 अप्रॉक्सीमेटली एक्स ग्रुप की कट ऑफ जाने वाली है। बाकी पिछले वीडियो में मैंने ये चीज़ बहुत संक्षिप्त में आपको बताया था, इसलिए बच्चों ने कहा कि सर प्लीज़ आप एक नया वीडियो डिटेल में बनाइए। और प्लीज़ गाइस, अभी मैंने अपना यूट्यूब चैनल सेटअप किया है तो कुछ मेरे वीडियोस में गलती हो रही है तो प्लीज़ आप मुझे माफ़ करिएगा। बाकी मैं आप सभी से ये कहना चाहूँगा दोबारा से एक बार, इसलिए नहीं कि आप कोचिंग में आइए और इसलिए मैं चाहता हूँ नहीं, पर प्लीज़ जिन बच्चों का एग्ज़ाम अच्छा हुआ है, जिन बच्चों के मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, वो गाइस प्लीज़ अभी वेट ना करिए और घर पर पढ़ते रहिएगा Air-Force जीडी और साइको के लिए। Air-Force जीडी भी होना है, रिजल्ट भी आना है, सारी चीज़ें होनी है, बट जो बच्चे अभी पढ़ रहे हैं उन लोगों को बहुत बेनिफिट मिलने वाला है, और जो अभी भी बैठे हुए हैं वो लोग काफ़ी नुकसान पहुंचने वाला है। मैं आप सभी को बता दूं, ऑलरेडी Air-Force बहुत डिले हो चुका है एनरोलमेंट और रिजल्ट में। तो जैसा आप सभी को पता है कि Air-Force के रिजल्ट के बाद Group - Discussion और साइको के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलने वाला है। तो प्लीज़ आप घर पर एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे सेलेक्टेड टॉपिक्स हैं, और मैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियोस में ऐसे टॉपिक्स जिनकी 100% प्रोबेबिलिटी आने की उनके बारे में डिस्कस करूंगा बहुत ही जल्दी, और वो बहुत ही सेलेक्टिव टॉपिक हैं। और गाइस बहुत सारे बच्चे इसको बहुत ही सीरियसली ले रहे हैं कि सर जीडी एंड साइको का बहुत बड़ा इशू है, बट मैं आप सभी को बता दूं कि वहाँ पर सबसे पहले you have to only introduce yourself in brief, and after the introduction you have to tell about the abstract line of the topic, and after that you have to do a effective group discussion. Okay, the things that matter the most in, uh, group discussion and psycho is that how effectively you are sharing your perspective or you are introducing yourself. It doesn't matter how many times you have participated, it doesn't matter how much content you are sharing. The things that matter the most is your effectiveness and clarity. तो प्यारे बच्चों, आप सभी ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। और कुछ बच्चों ने मुझसे ये भी पूछा कि सर प्लीज़ आप ये बताइए क्या हमें अभी से तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो मैं आपको दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ कि जिनका रिज़ल्ट और जिनका रिज़ल्ट अच्छा आने वाला है, प्लीज़ आप सभी बच्चे तैयारी घर पर करते रहिएगा, और जैसे ही रिज़ल्ट में क्लियर होते हैं आप जहाँ भी पढ़ना चाहें वहाँ पर आप प्रैक्टिस करिएगा। Practice makes a man perfect. Okay, and बाकी की सब बातें दोस्तों मैं आपको बहुत जल्दी यहाँ एक और बात बताने वाला हूँ कि हम लोग बहुत जल्दी मैं लाइव क्लास लूँगा रिटन एग्जाम्स के लिए, और अलग-अलग टॉपिक्स पर अलग-अलग वीडियोस मेरी अपलोड होंगे। और आप सभी से प्लीज़ आप मुझे कन-, कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि किस टॉपिक पर, किस टॉपिक पर आप सबसे पहले वीडियो चाहते हैं और कौन-कौन से टॉपिक्स मुझे कवर करने चाहिए। मैं सारे टॉपिक्स बेहतरीन क्वालिटी के साथ और बहुत ही डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ लाने वाला हूँ। बट प्लीज़ आप सभी का सपोर्ट चाहिए मुझे। और guys please share and like my videos and subscribe to my YouTube channel for getting more videos so that I can motivate myself. और दूसरी बात, जो बच्चे बहुत निराश हैं कि सर मन नहीं लग रहा है, क्या करना चाहिए, तो दोस्तों चीज़ें जैसी लाइफ में हमें लगता है वैसा सब कुछ नहीं होता है। तो please guys don't believe in rumours. First of all you have to love yourself, you have to believe in yourself. Suppose करिए, मैं ये भी कहूँगा, ऐसा नहीं है कि मेरा सर लास्ट गोल केवल Air-Force ही था, यदि Air-Force में भी मैं सेलेक्ट नहीं हो पाया, if I didn't get selected in Air-Force, then I will again try and I will give my best. Okay, तो आप निराश मत होइएगा और मेहनत करनी है, ज़बरदस्त मेहनत करनी है। और प्लीज़ आप सभी जुट जाइए मेहनत करने में। So thank you so much आप सभी को इटरनल सपोर्ट के लिए। And once again love yourself, think about yourself and be yourself. Love you all. जय हिंद, जय भारत।